नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं इकाई एक से संबंधित बेहद महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप शुरू से लेकर के अंत तक इस प्रश्नोत्तरी में बने रहेंगे, क्योंकि इस प्रश्नोत्तरी में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो मैं आपके लिए लेके आया हूं। तो ये जो प्रश्न है ये Nta ugc net के एग्जाम के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ही है, साथ ही साथ दूसरी परीक्षाओं के लिए भी ये बेहद उपयोगी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की प्रश्नोत्तरी। आज का जो पहला प्रश्न है वो है नौ नौ भाषा किसे कहा गया है। तो देखिए विकल्प हैं संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। तो ये जो चार विकल्प हैं इनमें से हमने देखना है कि नौ नौ की भाषा किसे कहा गया है। तो आप इसका उत्तर मुझे कमेंट सेक्शन में भी जाकर दे सकते हैं। चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूं कि नौ नौ की भाषा किसे कहा गया है। नौ नौ की भाषा कहा गया है अपभ्रंश को। तो अपभ्रंश को नौ नौ की भाषा जो नाम दिया वो किसने दिया था? वो दिया था किशोरी दास वाजपेयी जी ने। तो इन्होंने ये नाम क्यों दिया? क्योंकि अपभ्रंश में क्या हो गया था, अपभ्रंश में नौ का क्या हो गया था, आधिक्य हो गया था। इसी के चलते इसको क्या कहा गया था, नौ नौ की भाषा। हालांकि इसको अन्य विद्वानों ने अलग-अलग नाम दिए हैं, वो हमने अपनी पीछे वाली वीडियोस में क्लियर कर दिया था। तो चलिए दोस्तों ये था पहला प्रश्न। अब देख लेते हैं हम कि अगला दूसरा प्रश्न क्या है। ये कहता है कि आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर व्यंजन के कितने भेद हैं। देखिए प्रयत्न के आधार पर व्यंजन के कितने भेद होते हैं? दो। कौन कौन से? आभ्यंतर और बाह्य। अगर यूं पूछा जाए कि व्यंजनों का वर्गीकरण कितने आधार पर होता है तो वो है दो आधारों पर। पहला है आपका उच्चारण के आधार पर, दूसरा है प्रयत्न के आधार पर। प्रयत्न के आधार पर आता है आपका आभ्यंतर और बाह्य। तो ये आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर पूछा गया है। देखिए बेहद महत्वपूर्ण ये प्रश्न है और Nta ugc net में पूछ, पूछा गया है यहां से एक प्रश्न प्रयत्न के आधार पर। तो वो वर्णों की बात कही गई थी कि आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर वर्ण के कितने भेद हैं, लेकिन यहां पर प्रश्न ये है कि प्रयत्न के आधार पर व्यंजन के कितने भेद हैं। देखिए वर्ण और व्यंजन में थोड़ा सा डिफरेंस है, वर्णों में स्वर और व्यंजन दोनों आ जाते हैं। क्लियर है? तो अब यहां पर बात है कि व्यंजन के कितने भेद हैं आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर। देखिए इसमें है आठ, सात, छह और पांच। तो देखिए हमने जब इस सेक्शन को पढ़ा था, इस इकाई के बारे में हम जब पढ़ रहे थे कि व्यंजन के कितने भेद होते हैं, तब हमने पढ़े थे आपके ऊष्म व्यंजन, आपके स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, आपके संयुक्त व्यंजन या फिर आपके उत्क्षिप्त, लुंठित। तो ये जो सारे चीजें हैं ये किसके अंतर्गत आती थी? ये आती हैं आपकी आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर। तो इसके अनुसार आपने इसका उत्तर देना है कि कितने इसके भेद होते हैं। तो चलिए इसका आंसर आपको बता देता हूं। इसका आंसर है विकल्प नंबर एक जो है आठ। तो आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों के कितने भेद होते हैं? आठ भेद होते हैं। देखिए कौन कौन से हैं? स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, अर्धस्वर, पाशर्विक, लुंठित, अनुनासिक और उत्क्षिप्त। तो ये भेद हैं आठ आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर। चलिए अब देख लेते हैं अगला प्रश्न। ये कहता है कि निम्न में से अर्धस्वर हैं। तो अर्धस्वर कौन कौन से हैं? र, ल, य, व, स, च और ड़ और ढ़। तो इनमें से हमने देखना है कि अर्धस्वर कौन से हैं। तो पहली बात तो ये होनी चाहिए कि हमें अर्धस्वर का पता होना चाहिए कि अर्धस्वर क्या होते हैं। तो चलिए इसका आंसर पहले देख लेते हैं कि क्या है इसका आंसर कि अर्धस्वर कौन से हैं। तो इसका जो सही आंसर है देखिए य और व। तो अब हम देख लेते हैं कि अर्धस्वर क्या होते हैं। तो अर्धस्वर है उन ध्वनियों, इन ध्वनियों के उच्चारण में क्या होता है, जो उच्चारण अवयवों में कहीं भी पूर्ण स्पर्श नहीं होता तथा श्वास वायु अनवरोधित रहती है। ठीक है, मतलब कि जो हमारे अर्धस्वर हैं उनमें देखिए क्या होता है कि जो उच्चारण अवयव मतलब उच्चारण स्थान एक तरीके से जो है वो कहीं भी पूर्ण स्पर्श नहीं होता। य और व को बोलते वक्त हमारी जीभा कहीं भी एक तरीके से ज्यादा स्पर्श नहीं करती है ना, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, अर्धस्वर कहा जाता है। देखिए जैसे अ जो है बिल्कुल एक ही फ्लो में बोल दिया अ, कहीं ज्यादा जीभ का स्पर्श नहीं हो रहा ना, तो ठीक वैसे ही इससे मिलता जुलता जो रूप है ये है य और व का। क्लियर है? तो इसीलिए इनको कहा जाता है ये क्या है, अर्धस्वर हैं। आते किसके अंतर्गत हैं ये, व्यंजन के अंतर्गत। और य और व किस किन व्यंजनों के अंतर्गत आते हैं वैसे, जो हमारा अंतस्थ है। ठीक है ना, तो ये है अर्धस्वर। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। अगला प्रश्न है अग्रस्वर के उदाहरण हैं। देखिए अग्रस्वर, तो इसमें है ई ई ए आई, अ आ उ उ या ओ और औ। तो ये है देखिए प्रश्न कि अग्रस्वर के उदाहरण। तो पहली बात तो यही है कि अग्रस्वर किसे कहते हैं, मतलब ऐसे स्वर जिनका उच्चारण जीभा के अगले भाग से हो। ठीक है, जीभा के आधार पर है ना, ये हमने भेद पढ़े थे, जीभा की स्थिति के अनुसार जो स्वरों का वर्गीकरण हमने पढ़ा था। तो ठीक वही बोल रहा है कि अग्रस्वर के उदाहरण कौन है, मतलब ऐसे कौन से स्वर हैं जो जीभा के आगे वाले भाग, जहां जिन जिनमें क्या करती है, जीभा का आगे वाला भाग जो है काम करता है। तो देख लेते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर एक, ई ई ए आई। तो जीभा के अग्रभाग को उठाकर जिन स्वरों का उच्चारण होता है उन्हें क्या कहा जाता है, अग्रस्वर कहा जाता है। देखिए अगर हम ई ई बोलेंगे तो जीभा का आगे वाला भाग काम कर रहा है ना, ई ई ए आई, क्लियर है? तो इसलिए इनको क्या कहते हैं, अग्रस्वर कहते हैं। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। अगला प्रश्न है मुख विवर के आधार पर स्वरों के कितने प्रकार हैं। तो जो मुख विवर मतलब हमारे मुंह की जो स्थिति है या उसके आधार पर, है ना, जो स्वर हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? तो दो है, तीन है, चार है या पांच है। तो ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं कि मुखविवर के आधार पर स्वरों के कितने प्रकार हैं। तो इसका जो उत्तर है वो है चार। देखिए, समृद्ध स्वर, अर्धसमृद्ध, विवृत और अर्धविवृत। तो मतलब मुंह अगर बंद रहता है तो उसको क्या कहते हैं, अगर खुला रहता है तो उसको क्या कहते हैं। तो ये आप स्लाइड में बिल्कुल अच्छे से देख सकते हैं, चाहे आप इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं, उसके बाद भी आप इसको देख सकते हैं कि विवृत क्या होता है, समृद्ध क्या होता है। हालांकि हमने पीछे वाली वीडियो में इनको कंप्लीट कर लिया था। तो ये है कि मुख विवर के आधार पर स्वरों के प्रकार। क्लियर है दोस्तों, चार प्रकार हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से कौन सी ध्वनि द्वितीय व्यंजन है? देखिए, द्वित्व व्यंजन पूछा गया है। कई बार क्या पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि संयुक्त व्यंजन क्या है। प्रश्न को समझना है, ठीक है। प्रश्न को अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो आप किसी भी कठिन से कठिन प्रश्न को भी सरल कर सकते हैं। हड़बड़ाहट में उत्तर नहीं देना है। क्लियर है दोस्तों? तो देखिए, जो ये पूछ रहा है कि द्वित्व, द्वित्व का मतलब होता है दो, तो व्यंजन जहां पर दो व्यंजन इकट्ठे हैं, ठीक है। अगर पूछा होता है संयुक्त तो तब होने थे अलग अलग। यहां पर क्या पूछा गया है, यहां पर पूछा गया है कि द्वितीय व्यंजन क्या है, तो इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, च और च, जो आधा च और सारा च है, तो वो क्या है, वो है द्वित्व व्यंजन। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न है कि निम्न में से स्वरों की विशेषताएं नहीं हैं। तो अब पूछ रहा है ये कि जो स्वरों की क्या है, विशेषताएं नहीं है। तो हमें स्वरों के बारे में क्या है, जानकारी होनी चाहिए। तो देखिए कौन सी विशेषताएं स्वरों की नहीं है वो हम देख लेते हैं। विकल्प नंबर एक है, स्वरों का स्वतंत्र उच्चारण किया जाता है। दूसरा है, सभी स्वर अल्प प्राण होते हैं। तीसरा है, सभी स्वर अघोष वर्ण होते हैं। और चौथा है कि सभी स्वर आक्षरिक होते हैं। तो ये जो चार विकल्प हैं इनमें से आपने देखना है कि कौन सी ऐसी विशेषता है जो स्वर की नहीं है। तो देखिए इसका उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन, सभी स्वर अघोष वर्ण होते हैं। तो ये जो कथन है ये बिल्कुल असत्य है। स्वर जो भी होते हैं वो क्या होते हैं, वे सघोष होते हैं। तो सघोष का मतलब होता है जब स्वर तंत्रियों में क्या हो, घर्षण हो एक तरीके से, है ना, कंपन हो, तो उनको क्या कहा जाता है, सघोष या घोष वर्ण। क्लियर है दोस्तों? तो जो स्वर हैं वो सारे के सारे क्या हैं, वो हैं सघोष। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि कौन सा युग्म असंगत है। असंगत मतलब सही नहीं है। तो देखिए, नापसंद है, ये अव्ययीभाव समास है। देशभक्ति तत्पुरुष समास है। देवासुर द्वंद्व समास है। सप्ताह द्विगु समास। तो इनमें से हमने देखना है कि कौन सा जो है वो गलत है। तो इसका उत्तर भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि क्या है। चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन एक, नापसंद अव्ययी भाव समास। तो देखिए, ना लगा है इसके पहले, हमने पढ़ा था कि जो ना लगता है, चाहे गैर लगता है, चाहे निषेधात्मक कोई भी उसमें उपसर्ग लग जाए या शब्द शब्द लग जाए, तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं नंज समास, है ना, नंज समास। क्लियर दोस्तों? तो इसमें क्या होगा? नापसंद में नंज समास होगा, है ना। अव्ययी भाव समास की पहचान क्या थी? इसकी पहचान थी कि जहां पर अव्यय लगा हो पहले, ठीक है, या कौन से शब्द मैंने बताए थे, आ, अनु, यथा, हर, भर, प्रत्येक, इस तरीके के अगर शब्द हों, ठीक है, तो उसमें हो जाता था अव्ययीभाव समास। लेकिन यहां पर लगा है ना, जो है कैसा है, वो निषेधात्मक शब्द है। क्लियर है? तो इसलिए इसमें कौन सा होगा? नंज समास होगा, ना कि अव्ययीभाव समास होगा। देशभक्ति देखिए तो तत्पुरुष है, देश के लिए भक्ति, तो के लिए आ रहा है ना बीच में, तो कहां पर आता है वो? तत्पुरुष समास में। ठीक, वैसे ही देवासुर, देवता और असुर द्वंद्व समास है। सप्ताह में देखिए पहले संख्या आ रही है, संख्यावाचक विशेषण है, तो या यहां पर क्या हो जाएगा? द्विगु समास। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि खंडेतर ध्वनियों का रूप नहीं है। तो खंडेतर ध्वनि हमने पढ़ ली थी, तो इसके जो रूप हमने देखे थे कि कितने रूप हैं इसके, वो हम देख लेते हैं कि इनमें से कौन सा नहीं है। देखिए, पहला है मात्रा और बलाघात, संगम संहिता, सुर अनुनासिकता या फिर स्वर और व्यंजन। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो है स्वर और व्यंजन। तो खंडेतर ध्वनियां क्या होती हैं? देखिए साथ में लिखा हुआ है कि ध्वनियों के साथ ऐसे कुछ तत्व होते हैं जिन्हें ध्वनियों से अलग नहीं किया जा सकता, परंतु ये स्वयं ध्वनि नहीं होते, इन्हें खंडेतर ध्वनियां या ध्वनि गुण कहा जाता है। तो जो स्वर और व्यंजन हैं वो क्या है? वो ही इनके रूप नहीं है, ठीक है ना। तो जो मात्रा और बलाघात हैं ये इसके क्या हैं? रूप हैं। संगम संहिता भी इसके रूप हैं और सुर और अनुनासिकता भी खंडेतर ध्वनियों के रूप हैं। तो ये खंडेतर ध्वनियाँ क्या है? ये स्वतंत्र ध्वनियाँ नहीं है, लेकिन ध्वनियों के साथ ये जुड़ी रहती हैं, जैसे हमने इसके बारे में हमने विस्तार से अपनी पीछे वाली वीडियो में पढ़ लिया था। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। अगला प्रश्न कहता है कि ध्वनि का लिखित रूप क्या है। देखिए बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, हालांकि बहुत सिंपल है, साधारण है कि ध्वनि का जो लिखित रूप है वो क्या है? स्वनिम है, वर्ण है, पद है या फिर वाक है। सभी जो विकल्प हैं एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, लेकिन अगर इसका सही आंसर होगा तो वो है वर्ण। स्वनिम का मतलब ध्वनि ही होता है, लेकिन जब ध्वनि को हम जब तक लिखेंगे नहीं तब तक वो क्या है, वर्ण नहीं बनता है। तो इसलिए इसके लिखित रूप को क्या कहा जाता है, वर्ण कहा जाता है। क्लियर दोस्तों? अगला प्रश्न है, विकास की दृष्टि से प्राकृत की उत्तरकालीन अवस्था का नाम क्या है? तो उत्तरकालीन का मतलब होता है कि जो बाद की अवस्था है, तो इसके लिए हमें इसकी विकास क्रम को, विकास क्रम की ओर जाना पड़ेगा, ठीक है। तो विकल्प देख लेते हैं, संस्कृत, लौकिक संस्कृत, पाली या फिर अपभ्रंश। तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए वो है अपभ्रंश। तो प्राकृत के बाद, उत्तर का मतलब है बाद, ठीक है। तो देखिए इसका जो विकास क्रम कई बार एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है, ये विकास क्रम, इसको याद रख लीजिएगा आप। संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। तो प्राकृत की जो बाद की अवस्था है वो क्या है? अपभ्रंश है। क्लियर है दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि 7 जून 1955 को राजभाषा आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ? विकल्प हैं राजेंद्र प्रसाद, विनोबा भावे, बाल गंगाधर खेर या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो देखिए ये आपके पास चार विकल्प हैं, इनमें से आपने देखना है कि जो राजभाषा आयोग है उसका जो गठन हुआ था वो किसकी अध्यक्षता में हुआ था। इसका आंसर है देखिए बाल गंगाधर खैर। तो बाल गंगाधर तिलक और बाल गंगाधर खैर में आपने कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। जो राजेंद्र प्रसाद थे वो क्या थे? राष्ट्रपति थे, उन्होंने इसका गठन किया था, लेकिन अध्यक्ष कौन थे? बाल गंगाधर खैर। इनका जो दूसरा नाम है मतलब संक्षिप्त करके वो बोलते हैं हम उसको बीजी खैर। क्लियर है दोस्तों। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं कि क्या है। अगला प्रश्न है असत्य कथन बताओ। तो हमने देखना है कि जो ये तीन चार कथन दिए हैं इनमें से असत्य कौन है, गलत कौन है, और इस तरीके के प्रश्न Nta ugc net के एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला देखिए, मानक भाषा परिमार्जित होती है, बोली का क्षेत्र असीमित होता है तथा इसमें साहित्यिक रचना होती है, राजभाषा में लचीलापन होता है इसलिए यह आम जनमानस से जुड़ी होती है। बयानवें संशोधन अधिनियम द्वारा चार भाषाएं बोडो, ब्रजभाषा, संथाली और डोगरी जोड़ी गई। तो ये है दोस्तों चार विकल्प, इनमें से हमने देखना है कि गलत कौन सा है। देखिए विकल्प है दूसरा, तीसरा, चौथा, एक दो तीन या एक दो चार, तो या फिर कोई नहीं। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं कि क्या होगा। इसका जो सही उत्तर है देखिए, इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है ऑप्शन दो तीन चार, मतलब ऑप्शन ए जो है वो सही है। जो दूसरा, तीसरा और चौथा है कथन वो क्या है? वो असत्य है। देखिए कैसे है वो असत्य। ये कहता है कि जो बोली का क्षेत्र है वो असीमित होता है। बोली का क्षेत्र असीमित नहीं बल्कि सीमित होता है, वो एक क्षेत्र विशेष में ही बोली जाती है, है ना। और साहित्यिक रचना भी बोली में नहीं होती है, और जब बोली में साहित्यिक रचना होने लग जाती है तो उसको क्या नाम दे दिया जाता है फिर? उपभाषा। ठीक है दोस्तों। दूसरा आता है देखिए, ये कहता है कि राजभाषा में लचीलापन होता है इसलिए यह आम जनमानस से जुड़ी होती है। राजभाषा में लचीलापन नहीं होता है ना, इसको बदलना मुश्किल होता है इसलिए आम जनमानस से नहीं जुड़ी होती है।
ठीक है ना? तो ये भी क्या है, ये कथन भी गलत है। तीसरा आता है कि बयानवे संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा चार भाषाएं जोड़ी गई, यहां तक तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन कौन कौन सी चार भाषाएं? बोडो, ब्रज, संथाली और डोगरी। तो यहां पर ये क्या है, ये गलत है, क्योंकि ब्रज भाषा को नहीं जोड़ा गया था। तो कौन कौन सी थी उसमें? बोडो, डोगरी, संथाली और एक और भाषा थी, क्या नाम था उसका, जो हमारी क्या थी, मैथिली, ठीक है ना। तो ये चार भाषाएं थी जो किसके अंतर्गत जोड़ी गई थी, बयानवे संविधान संशोधन के अंतर्गत। क्लियर है दोस्तों? तो अब हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर चौदह। ये कहता है कि सिंधी को आठवीं अनुसूची में किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? इकतीसवें, इकहत्तरवें, इक्कीसवें या फिर बयानवें। जो सिंधी भाषा को जोड़ा गया था वो जोड़ा गया था बत्तीसवें, सॉरी इक्कीसवें संशोधन के द्वारा। और ये इक्कीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? ये हुआ था 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ में। क्लियर है दोस्तों? उन्नीस सौ सड़सठ में जो इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसमें आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था सिंधी भाषा को। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न है, देखिए, हिंदी को गंगा नहीं बल्कि समुद्र बनाना होगा, यह कथन किसका है? विनोबा भावे, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू या मैथिली शरण गुप्त। तो ये प्रश्न है, ये चार विकल्प हैं, आपने देखना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो जो इसका सही आंसर है दोस्तों वो है विनोबा भावे। उन्होंने कहा था हिंदी को कि इसको गंगा नहीं बल्कि समुद्र बनाना होगा। ठीक है दोस्तों, अगला जो प्रश्न है वो है क श्रेणी राज्य है। तो क श्रेणी राज्य देखिए कौन कौन से हैं इसमें से, गुजरात, हरियाणा, पंजाब या महाराष्ट्र। तो इनमें से हमने देखना है कि क श्रेणी का राज्य कौन सा है। तो ये भी हमने विस्तार से पीछे अपनी वीडियो में देख लिया था, पीछे वाली क्लास में, कि क श्रेणी में कौन आता है, ख में कौन आता है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका जो सही आंसर है देखिए वो है हरियाणा। तो इसको याद करने की जो ट्रिक है देखिए, क श्रेणी के राज्य, सबसे पहली बात तो ये आती है कि क श्रेणी के राज्य होते कौन कौन हैं। ऐसे राज्य जहां पर क्या होता है कि जो पत्राचार की भाषा होती है वो कौन सी होती है, हिंदी ही होती है, है ना। केंद्र से जो भी पत्र व्यवहार होता है उसके साथ वो किस भाषा में होता है, वो हिंदी में होता है। तो इसकी जो ट्रिक है देखिए, हम दिल्ली के राजा हिरणों संग विहार करते हैं। हम एच यू एम इंग्लिश वाला उसको आप ले सकते हैं। तो इसमें तीन प्रदेश आ जाते हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। दिल्ली से दिल्ली, राजा से राजस्थान, हिरणों से हरियाणा, बिहार से बिहार। ठीक है, क्लियर है दोस्तों? तो ये है क श्रेणी के राज्य। अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न। ये कहता है कि हिंदी के विकास के निर्देश संविधान के किस अनुच्छेद में है। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और संविधान के अनुच्छेदों से प्रश्न पूछ ही लिया जाता है जो 343 से इक्यावन तक के अनुच्छेद हैं, तो उन अनुच्छेदों को पढ़ना भी बहुत जरूरी है। तो देखिए विकल्प है 345, 348, 350 या फिर तीन सौ इसका जो सही आंसर होगा देखिए वो होगा ऑप्शन नंबर चार, तीन सौ इक्यावन। तो इसमें क्या किया गया है कि जो हिंदी भाषा है उसके विकास के जो क्या है उसमें निर्देश किए दिए गए हैं कि उसका प्रचार प्रसार करना है। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है देखिए वो है कि हिंदी व्याकरण का पाणिनि किसे कहा जाता है? कामता प्रसाद गुरु, भोलानाथ तिवारी, हेमचंद्र, रामदहिन मिश्र। तो ये चार विकल्प हैं। तो हिंदी व्याकरण का पाणिनि किसको कहा जाता है? कामता प्रसाद गुरु को। तो इनके जो व्याकरण का नाम है देखिए वो क्या है? हिंदी व्याकरण। तो भोलानाथ तिवारी ने भी बुक का, इनकी बुक का नाम क्या है? इनके पुस्तक का नाम है भाषा, हिंदी भाषा। ठीक है। और हेमचंद्र, हेमचंद्र को प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है। ठीक है ना, इन्होंने प्राकृत प्रकाश लिखी। और रामदहिन मिश्र, इनका जो व्याकरण का नाम है देखिए, इनके व्याकरण का नाम है प्रवेशिका हिंदी व्याकरण। और इनके व्याकरण का नाम पूछा गया था Nta ugc net के एग्जाम में, जो अभी एक दो साल पहले एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था रामदहिन मिश्र के व्याकरण का नाम। तो इनके व्याकरणों के नाम भी हमें पता होने चाहिए। तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर, पाँच सितंबर, दस जनवरी या दस दिसंबर? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए वो है दस जनवरी। ठीक है दोस्तों, आखिरी जो हमारा प्रश्न है आज का वो है मानक भाषा के तत्वों में शामिल नहीं है। तो मानक भाषा का मतलब होता है जो परिनिष्ठित हो जो भाषा है ना, तो उसको क्या कहते हैं? मानक भाषा। तो उसके लिए जो चार तत्व अनिवार्य थे कौन कौन से थे? ऐतिहासिकता, स्वायत्तता, परिमार्जितता और, और अगला क्या था? लयात्मकता। नहीं, तो इसका सही आंसर क्या होगा? जो लयात्मकता है वही इसके तत्वों में शामिल नहीं है। यहाँ पर क्या होना था? यहाँ पर होना था जीवंतता। तो ये थे दोस्तों आज के कुछ एक महत्वपूर्ण प्रश्न। तो I hope आपने इस प्रश्नोत्तरी को एंजॉय किया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।